हे गाइस, तो मैं अभी थोड़ी देर पहले kalki देखकर आया हूँ और मुझे पता है यार मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हूँ। मतलब सच में ये movie थर्सडे को रिलीज़ हुई थी और आज संडे है, मतलब तीन दिन हो चुके हैं इस movie को रिलीज़ हुए और मैंने इस movie को मतलब फर्स्ट डे नहीं देखा। इसके लिए मैं काफ़ी ज़्यादा दुखी नहीं हूँ। इसका रीज़न ये है कि मैं पिछले काफ़ी दिनों से काफ़ी ज़्यादा बिजी था। आपने देखा भी होगा कि मेरे वीडियोस नहीं आए हैं, इसी कारण से मुझे कोई दुख तो नहीं है, लेकिन हाँ अगर फर्स्ट डे देखता तो माहौल कुछ ज़्यादा ही अलग होता। आज संडे था और संडे का माहौल भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा था। मतलब सच में यार ऑलमोस्ट थिएटर पैक था, अराउंड सेवेंटी परसेंट तो भरा ही होगा इतना मुझे लगता है। काफ़ी अच्छा आ, मतलब ऑडियंस आई थी इसको देखने के लिए और जो एकदम वो होते हैं ना चिल्लाने वाले सीन्स, उसमें तो क्या माहौल बन रहा था, मतलब सच में मज़ा आ रहा था इस movie को देखने के लिए। आ, कहानी की बात तो मैं ज़्यादा नहीं कर पाऊंगा क्योंकि एक तो ये movie की कहानी को ख़त्म नहीं किया गया है, इसको बीच में ही ख़त्म कर दिया गया है, यानी सेकंड पार्ट के लिए हमें चीज़ें छोड़ दी गई हैं। कहानी कुछ ऐसी है कि छः हज़ार साल तक का स्पैन दिखाया गया है, महाभारत से लेकर टू एट नाइन एट तक का, जिसमें हमें सब कुछ दिखाया जाता है पूरी अश्वत्थामा की नज़र से कि क्या रही है उसकी जर्नी क्या है। और एक काशी दिखाया गया है, काशी जो कि पूरी दुनिया का पहला शहर था और आखिरी शहर भी जिसमें पानी की काफ़ी ज़्यादा कमी है और वहाँ पर किस तरह की चीज़ें चल रही हैं यूनिट्स को लेकर, वही सब हमें इस movie में देखने को मिलता है। अगर मैं इसे स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस movie का स्क्रीन प्ले अच्छा लगा है क्योंकि ये स्टोरी जो थी ना वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड थी और सच में इस movie को अगर कोई और डायरेक्टर या कोई ऐसा इंसान लिखता जो इतना दिमाग नहीं लगा रहा है तो वो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देता। लेकिन सच में राइटर्स ने इस movie का स्क्रीन प्ले अच्छा रखा है। डेफिनेटली फर्स्ट हाफ जो था वो मुझे उतना पसंद नहीं आया क्योंकि उसमें कॉमेडी करने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश करी जा रही थी, उसमें ऐसी चीज़ें दिखाई जा रही थी जो शायद उतनी रेलेवेंट नहीं बन रही थी। लेकिन जो सेकंड हाफ था वो ज़बरदस्त था, सच में मज़ा आ जाता है सेकंड हाफ में। जिस तरह से पूरी चीज़ें हमारे सामने रखी जाती हैं, एक्सप्लोर की जाती हैं, हमें दोनों ही स्टेजेस का दिखाया जाता है, दोनों ही दुनिया का बताया जाता है, वो सारी चीज़ें देखने में सच में काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती हैं। बात करूँ ट्विस्ट एंड टर्न्स की तो ट्विस्ट एंड टर्न्स ठीक ठाक हैं। ऑल दो आप सारे ट्विस्ट को काफ़ी आराम से प्रेडिक्ट कर पाओगे, आपको पहले से ही पता होगा कि इस movie में आगे जाके क्या कुछ होने वाला है, लेकिन फिर भी आप बोर कहीं भी नहीं होंगे। कैरेक्टर डेवलपमेंट, कैरेक्टर्स के बीच का डायनामिक्स वो भी अच्छे हैं। डेफिनेटली कुछ चीज़ें काफ़ी आराम से इग्नोर की जा सकती थी, कुछ चीज़ों कुछ कैरेक्टर्स की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं थी, जैसे दिशा के कैरेक्टर की मुझे नहीं लगता कोई ज़्यादा ज़रूरत थी, लेकिन फिर भी उस कैरेक्टर को रखा गया है। तो कैरेक्टर डेवलपमेंट ठीक ठाक है, कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स भी ठीक ठाक ही हैं। बात करूँ इस movie के नेगेटिव पॉइंट्स की, डेफिनेटली कुछ चीज़ें हैं जिन पे बात की जा सकती है, लेकिन अगर मैं उन चीज़ों पे बात करने गया तो स्पॉइलर दे दूंगा, तो मैं देना नहीं चाहता, आ, मैं इसलिए उन चीज़ों पे बात नहीं कर रहा हूँ। बात करूँ एक्टर्स की परफॉर्मेंस की, Amitabh Bachchan sir top notch, मतलब सच में उन्होंने दिखा दिया है कि वो इतने बड़े आ, कलाकार क्यों हैं, उनको महानायक क्यों कहा जाता है, उन्होंने इंडस्ट्री पे इतने साल राज कैसे करा है। सच में यार वो इतने ज़बरदस्त काम करा है उन्होंने कि बस मज़ा आ गया। मतलब सच में यार एक सीन है सेकंड हाफ में जिसमें Prabhas और अमित सर दोनों एक साथ दिखते हो। सच में वो सीन में आप Prabhas को नहीं देख रहे होते हो, उसमें आपकी नज़र अश्वत्थामा पे होती है कि ये क्या करने वाले हैं। मतलब सच में यार उनका कैरेक्टर जिस तरह से उन्होंने प्ले करा है टॉप नॉच। Prabhas का काम भी अच्छा है, दीपिका का काम भी अच्छा है और बाकी सभी एक्टर्स ने भी अपने रोल को अच्छे से प्ले करा है। आ, बात करूँ डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन अच्छा है, आ, कुछ जगहों पे थोड़ा बिखरा हुआ लगता है लेकिन ओवरऑल डायरेक्शन अच्छा है। जिस प्रोजेक्ट को वो हैंडल कर रहे थे वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा था और काफ़ी बड़ी जिम्मेदारी थी उन पर, लेकिन उन्होंने अपने काम काफ़ी ज़्यादा अच्छे से कराया। जो एडिटर थे उनका काम भी ठीक ठाक ही था। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो टॉप नॉच है। तो ओवरऑल मुझे तो ये movie पसंद आई है, मैंने इस movie को एंजॉय करा है। जो कॉन्सेप्ट दिखाया गया अगर उसको सेकेंड पार्ट में अच्छे से रिजॉल्व किया जाता है, अच्छे से उसको कंक्लूड किया जाता है, सच में ये movie काफ़ी बड़ा बेंचमार्क बन जाएगी। बाकी देखते हैं इस movie का सेकंड सेकंड पार्ट कैसा बनेगा। बाकी मेरी तरफ से तो ये movie पूरी तरह से रिकमेंडेड है और अगर आप लोगों ने movie देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये movie कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।